बच्चों, आज हम अपने पाठ्य पुस्तक के पाठ आठ, सहयोग से शक्ति के लिखित प्रश्नों को करेंगे। प्रश्न क, सभा में शरीर के सब अंग क्या बता रहे थे? उत्तर, सभा में शरीर के सब अंग अपने अपने काम के बारे में बता रहे थे। प्रश्न ख, हाथ ने अपने बारे में क्या बताया? उत्तर, हाथ ने अपने बारे में यह बताया कि मैं तो हर समय कुछ न कुछ काम करता ही रहता हूँ। सामान ढोना, उठाकर रखना, लिखना और न जाने क्या क्या मुझे तो जरा भी विश्राम नहीं मिलता। प्रश्न ग, शरीर के सब अंगों ने किस बात का समर्थन किया? उत्तर, शरीर के सब अंगों ने इस बात का समर्थन किया कि पेट महाशय कुछ भी नहीं करता, बस मस्ती से जीता है। प्रश्न घ, शरीर के अंगों ने सभा में क्या फैसला लिया? उत्तर, शरीर के अंगों ने सभा में यह फैसला लिया कि वे सब भी कोई काम नहीं करेंगे और पेट को खाने के लिए कुछ नहीं देंगे। प्रश्न अंग, सभी ने दोबारा सभा क्यों बुलाई? उत्तर, पेट को खाना न देने के कारण सारे अंग ढीले हो गए थे, मानो उनकी शक्ति चली गई थी। सभी बिल्कुल सुस्त पड़ गए थे, इसलिए सभी ने दोबारा सभा बुलाई। इसे आप अपनी नोटबुक में लिखें।